हेलो दोस्तों, Exam Guru यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंकुश। इसमें हम जानेंगे repo rate और reverse repo rate के बारे में। तो रेपो दर और reverse repo दर क्या होती है? तो आपने सुना होगा आरबीआई क्या करता है, रेपो दर कम कर दी, ज़्यादा कर दी, तो ये खबरों में आता रहता है। तो इन्हीं के बारे में हमें जानना है। देखिए, पहले हमें डेफिनेशन समझ लेते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि बाजार के ऊपर इसका किस तरह से असर पड़ता है। जो रेपो दर होती है, repo rate होते हैं, यह दर होती है जिसमें आरबीआई किसी वाणिज्य बैंक को पैसा उधार देता है, ठीक है, और अल्पकालीन अवधि के लिए देता है, यानी एक से चौदह दिन के लिए। तो यहाँ पर क्या कर रहा है आरबीआई? आरबीआई जो है पैसे उधार दे रहा है किसको? किसी कमर्शियल बैंक को। अब इसमें एसबीआई हो सकता है, पीएनबी हो सकता है, दूसरे बैंक भी हो सकते हैं, ठीक है, तो कोई भी हो सकता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल मान लेते हैं एसबीआई को देता है, ठीक है, और एसबीआई क्या करता है फिर कस्टमर को लोन देता है, ठीक है। अब कस्टमर आरबीआई से तो ले नहीं सकता, उसको तो किसी बैंक से ही लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर वो बैंक से लोन लेता है, ठीक है। अब हमें पता है कि आरबीआई क्या करता है, वाणिज्य बैंक को पैसा उधार देता है, ठीक है। तो अब यही होती है रेपो दर। अब हमें समझना क्या है, हमें समझना है इसमें liquidity, liquidity या इसको हम तरलता भी बोलते हैं, हिंदी में इसको तरलता बोलते हैं। अब ये liquidity क्या होती है, जो मार्केट होती है, बाजार होता है, उसके अंदर जो पैसे का फ्लो होता है उसी को हम liquidity बोलते हैं। अब जैसे ही मार्केट के अंदर पैसा ज़्यादा होता है तो चीज़ों की कीमतें हैं वो ज़्यादा होने लगती हैं, महंगाई होने लगती है, तो उसी को हम liquidity ज़्यादा बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्यों होता है ऐसा। अब जो एसबीआई यानी जो बैंक है वो कस्टमर को लोन दे रहा है, वो किस दर पर लोन देगा यही डिपेंड करेगा तरलता के लिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर आरबीआई क्या करता है, वो एसबीआई यानी बैंक को पाँच प्रतिशत पर लोन देता है और जो बैंक है वो कस्टमर को क्या करता है, दस प्रतिशत पर लोन देता है, ठीक है। अब कस्टमर को लोन मिलेगा, अब यहाँ पर कीमतें कम लग रही हैं कस्टमर को कि दस परसेंट इतना ज़्यादा नहीं है तो हम लोन ले सकते हैं। अब लोन लेकर कस्टमर क्या करेगा, खरीदारी करेगा, सिंपल सी बात है, तो घर खरीदेगा, गाड़ियाँ खरीदेगा या बाकी जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको खरीदेगा। अब जैसे ही वो खरीदारी करने जाएगा और मार्केट के अंदर सब लोग जो है खरीदारी करेंगे तो उसके बाद क्या होगी, liquidity ज़्यादा हो जाएगी, तो जो कीमतें हैं चीज़ों की वो बढ़ने लगती हैं। हमें सिंपल इकोनॉमी के अंदर ये पता है कि जिस भी चीज़ की डिमांड ज़्यादा हो जाती है और सप्लाई एक लिमिट तक है तो उसके बाद उसकी कीमतें बढ़ने लगती हैं। तो जब मार्केट के अंदर पैसा ज़्यादा होने लग जाएगा तो मकान की कीमतें, गाड़ियों की कीमतें, बाकी चीज़ें भी, उनकी कीमतें भी बढ़ने लग जाएंगी, ठीक है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए आरबीआई ये रेपो दर और reverse repo rate इनका इस्तेमाल करता है। अब यहाँ पर क्या करता है आरबीआई जो है, जो यहाँ पर लोन दे रहा था इसकी कीमत को बढ़ा देता है, यानी कि अब जो है ग्यारह प्रतिशत पर आरबीआई लोन देगा। अब एसबीआई को जब 11 परसेंट पर लोन मिलेगा तो कस्टमर को तो ऐसा नहीं है कि 10 परसेंट पर दे देगा, तो महंगा ही देगा। तो यहाँ पर क्या करता है एसबीआई, महंगा कर देता है, 20 प्रतिशत पर अब कस्टमर को लोन मिलेगा। अब जब इतने पर लोन मिलेगा तो लोग क्या करेंगे, लोग लोन लेना बंद कर देंगे, ठीक है। अब जिसको गाड़ियाँ खरीदनी थी, घर खरीदना था, वो सोच जाएंगे कि आगे कभी खरीद लेंगे, अभी तो जो है लोन महंगे हो गए। तो इसके बाद क्या होगी, जो खरीदारी है वो कम हो जाएगी, तो जो बाजार है उसके अंदर liquidity कम हो जाएगी। तो इससे हमें पता चलता है कि जो रेपो दर होती है, जब इसको बढ़ाया जाता है, यानी पाँच से ग्यारह, मतलब कुछ भी हो सकता है, ये तो बस एग्जाम्पल के लिए माना है। तो जब भी इसको बढ़ाया जाता है तो बाजार की जो liquidity है वो अपने आप कम हो जाती है, ठीक है। और इसका उल्टा भी है, अगर इस repo rate को घटाया जाता है तो liquidity है जो अपने आप बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि जब ग्यारह से अगर पाँच किया जाएगा तो यहाँ पर कस्टमर को जो लोन मिल रहा है वो भी कम हो जाएगा, कम कीमत पर मिलेगा, ठीक है। दोनों ही चीज़ें एक दूसरे के उल्टा चलती हैं, ठीक है। अब reverse repo rate ये क्या होता है? यह वह दर होती है जिस पर आरबीआई पैसा उधार लेता है किसी भी वाणिज्य बैंक से अल्पकालीन अवधि के लिए, यानी एक से चौदह दिन के लिए पैसा अब आरबीआई उल्टा उधार ले रहा है, पहले तो दे रहा था, अब उधार ले रहा है। तो आरबीआई क्या करता है, उधार लेता है। बैंक हम कोई भी मान सकते हैं, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और यहाँ पर है कस्टमर। अब कस्टमर देखिए, यहाँ पर कस्टमर को सिर्फ और बैंक से लोन मिलेगा। अब आम आदमी तो बैंक से ही लोन ले सकता है, ठीक है। और बस आरबीआई और बैंक है, ये आपस में पैसे का लेन देन करते रहते हैं। बाकी आरबीआई सबसे बड़ा है, यही सब चीज़ें कंट्रोल करता है। तो जो रेपो दर होती हैं, ये रेट होते हैं, ये यही फिक्स करता है, इसमें बैंक का कुछ हाथ में नहीं होता है। अब यहाँ पर क्या होता है, जो liquidity है वो किस तरह से काम करेगी, वैसे ही काम करेगी ऊपर की तरह। तो बाजार से पैसा निकालना होगा, तो यहाँ पर मान लेते हैं जो बैंक है वो आरबीआई को लोन दे रहा है पाँच प्रतिशत पर, ठीक है, तो कस्टमर को लोन दे रहा है दस प्रतिशत पर। अब ऐसे में क्या होगा, बैंक जो है पहले लोन देगा कस्टमर को, ठीक है, और कस्टमर लोन ले भी जब इतने रेट पर मिल रहा है, तो फिर वही बात हो जाएगी, जो बाजार है उसके अंदर liquidity बढ़ जाएगी, लोग खरीदारी करेंगे, तो liquidity क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। कब बढ़ जाती है, जब जो reverse repo rate होते हैं वो कम होते हैं, ठीक है। जब ये कम होते हैं रेट तो बाजार के अंदर खरीदारी बढ़ती है, जिससे liquidity बढ़ जाती है। अब क्या करता है आरबीआई, इसको बढ़ा देता है कि हम जो है अब तुमसे ग्यारह प्रतिशत पर लोन लेंगे। अब ग्यारह पर लोन लेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ, बढ़ गई। तो इसके बाद क्या होगा, वो जो कस्टमर को लोन दे रहा है वो महंगा देगा, क्योंकि आरबीआई ही खरीद रहा है जब ग्यारह पर, मतलब लोन ले रहा है तो वो कस्टमर पर क्या करेगा, बीस प्रतिशत पर लोन देगा। अब ऐसे में क्या होगा, कस्टमर जब महंगा लोन लेगा तो वो इतनी ज़्यादा खरीदारी नहीं करेगा। पहली चीज़ तो लोन ही नहीं लेगा, और लेगा तो वो ज़रूरत के हिसाब से खरीदारी करेगा। तो इससे क्या होता है, जब भी रेपो दर बढ़ा दी गई उसके बाद अपने आप क्या हुआ, जो liquidity है वो कम हो गई। तो एक सा ही काम करते हैं, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता है। ये सिर्फ आरबीआई के ऊपर डिपेंड करता है, जब भी उसको liquidity कम ज़्यादा करनी होती है तो वो जो रेट होते हैं उनको कम ज़्यादा कर देता है। यही था दोस्तों, बस आपको डेफिनेशन याद रखनी है। रेपो दर में क्या होता है, आरबीआई लोन देता है, और रिवर्स रेपो दर में आरबीआई लोन लेता है। ठीक है, तो यही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.